नमस्कार, kpkitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपको आंवले की चटनी जल्दी से कैसे बनाते हैं वो मैं आपको बनाना बताती हूँ और ये कम समय में बन जाती है। तो हम इसके लिए मैंने 250 ग्राम आंवला लिया था, उसको साफ धोकर और काट कर रख दिया है। अब मैंने इसमें दो चम्मच बड़े तेल लिया हुआ है। इसमें सबसे पहले हम डालेंगे हींग और एक चम्मच राई। हाँ, अब राई तड़क चुकी है तो अब हम इसमें डालेंगे धनिया। इसका मेन इंग्रेडिएंट है धनिया, इसको धनिया की चटनी बोला जाता है। तो ये तीन चम्मच भर के हमने धनिया डाला है। एक चम्मच हम लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे और वन फोर चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। ये सबको अच्छे से मिक्स होने देंगे। अब ये हमारा मसाला हो चुका है तो हमने जो आंवले काट के रखे थे वो इसमें हम डालेंगे। इसको बिल्कुल सब्जी की तरह हम इसको बनाना है हमको इसको। सर्दियों में आंवला इजीली मिल जाता है और विटामिन सी से भरपूर होता है, तो आप इसमें इसको बना सकते हैं। और ये कम तेल में बनती है, इसलिए हम इसको तीन चार दिन तक बना के खा सकते हैं। उसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे हम। अब इसको चेक करेंगे तो यदि ये कट रही है तो इसका मतलब कि आंवला हमारा हो चुका है। तो आप इस प्रकार से इस चटनी को बना सकते हैं और मेरी रेसिपी को ट्राई कीजिए। यदि मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.